हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nishit and welcome to CrazyGkTrick। देखिए, हमारी Maths की सीरीज़ चल रही है, एरिथमेटिक हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं और दो चैप्टर्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, मिक्सचर और रेशियो प्रपोर्शन। हमारा तीसरा chapter percentage, one of the most important chapter. इस पूरे एरिथमेटिक में अगर, इस पूरे एरिथमेटिक की अगर कोई जान है तो मैं बोलूँगा PERCENTAGE है। हमें PERCENTAGE की एप्लीकेशन हर एक चैप्टर में दिखाई देगी, हर एक जगह हमको PERCENTAGE दिखाई देने वाला है। तो ये चैप्टर कंसेप्ट वाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हमें इसको बहुत अच्छे से पढ़ना होगा। देखिए, हम यहाँ पर कुछ बेसिक कंसेप्ट वीडियोस लेकर आएंगे और साथ में एक प्रैक्टिस सेशन भी लाएंगे जिसमें हम प्रीवियस ईयर के लगभग सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे, हर टाइप के क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो ये हमारा PERCENTAGE का पहला कंसेप्ट वीडियो है, इसको पूरा देखिएगा। आपने अगर प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे इन दो चैप्टर्स के तो इनको भी देखिए। देखिए, PERCENTAGE में हर साल चार से पाँच क्वेश्चंस आते ही आते हैं। पांच क्वेश्चंस मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एक क्वेश्चन कहीं ना कहीं डीआई, डेटा इंटरप्रिटेशन में भी कवर होता है। PERCENTAGE का कम से कम एक अगर डीआई आया है तो एक क्वेश्चन कम से कम उसमें PERCENTAGE से रिलेटेड होगा ही होगा। तो हमें यहाँ पर चार से पाँच क्वेश्चंस देखने मिलते ही मिलते हैं, तो इसको बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा। किसी भी एग्जाम को उठा लीजिए, हर एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम शुरू करते हैं हमारे पूरे एरिथमेटिक का यानी अंकगणित का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर PERCENTAGE. अब देखिए PERCENTAGE होता क्या है, इसको बेसिक से समझते हैं। सबसे पहले प्रतिशत का ज़रा संधि विच्छेद करें तो इसका मतलब होता है प्रति धन शत। इतना तो हम सभी ने बचपन में पढ़ा है। प्रति का मतलब पर और शत का मतलब होता है सेंट। सेंट यानी सौ भी होता है और शत का मतलब तो सौ होता ही है। तो ये जो तीन शब्द है ना, शत, सेंट एंड हंड्रेड, इनका सेम मतलब है। यहाँ पर प्रति और पर, इसका मतलब पर सौ पर यानी पर हंड्रेड। इसका कहने का क्या मतलब कि जो भी आपका टोटल होगा, जो भी आपका टोटल होगा आप उसे हंड्रेड मान लीजिए और उसके बाद जो भी आपका ऑब्टेन्ड होगा यानी आपका प्राप्त होगा उसकी वैल्यू निकाल लीजिए। अब जैसे बचपन में हमें स्कूल में मार्क्स मिलते थे, तो फॉर एग्जांपल आपको 300 नंबर के पेपर में से 200 नंबर मिले, तो देखिए स्कूल वाले टीचर्स या रिपोर्ट कार्ड में इसी तरीके से लिखते थे ना, 200 बट्टा तीन सौ। अब इसका आप PERCENTAGE निकाल लीजिए, कैसे निकालते थे? तो हम बचपन में क्या सीखा था हमने, एक फॉर्मूला सीखा था, क्या, obtain marks upon total marks into hundred. तो देखिए अगर मुझे ऑब्टेन यानी प्राप्तांक मेरे 200 हैं और टोटल मेरे 300 हैं, तो मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देता था और इसको सॉल्व करके मैं अपने PERCENTAGE बता देता था। तो इस तरीके से हम बचपन में PERCENTAGE निकालते थे। तो ये तो बात हो गई सिर्फ मार्क्स की, तो क्या ऐसा ही बाकी सिचुएशन में भी होता है? तो हाँ, बिल्कुल ऐसा ही होता है। अब अगर मैं आपसे बोलूँ कि 200 का 500 पर PERCENTAGE निकालिए, 500 पर PERCENTAGE निकालिए। तो देखिए 200 का 500 पर कहने का मतलब यहाँ पर टोटल क्या दिख रहा है आपको, 200 या 500। तो देखिए 200 का 500 पर PERCENTAGE यानी टोटल मेरा एक तरीके से क्या है 500। तो अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखिएगा, अगर टोटल 500 है और मैं इसको 100 मान लूँ तो मेरा 500 जो है वो 100 के बराबर हो जाएगा। या ऐसा समझ लेता हूँ 500 मार्क्स 100 के बराबर हो जाएंगे। तो एक मार्क्स की वैल्यू कितनी होगी, तो देखिए एक मार्क्स की वैल्यू होगी 100 बटा 500। बोलिए क्लियर है? 500 को मैं इधर ले आऊँगा। तो अब अगर मान लीजिए मुझे 200 मार्क्स मिले हैं तो एक मार्क्स की वैल्यू इतनी है तो 200 मार्क्स की कितनी होगी, तो इसको सिंपल मल्टीप्लाई हम लोग किससे कर देंगे, 200 से। तो 200 अपॉन 500 इंटू 100। तो ये देखिए वही फॉर्मेट आ गया कि नहीं आपके पास वापस। तो यहाँ पर हम PERCENTAGE निकालते कैसे थे, तो बेसिक तरीका वही था कि जो टोटल है ना उसे हम कितना मान लेते थे, 100। अब ये टोटल 500 है कि 200 है कि 300 है कि 600, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। अब दो चार पॉइंट्स हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे जो कि PERCENTAGE के चैप्टर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो PERCENTAGE निकालना भी देखेंगे, उसका बेसिक भी देखेंगे। चलिए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। देखिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि हमारे पास तीन दोस्त हैं, अमित, विनोद और चंदू। ये विनोद अपन को मिल गया है, यही है वो विनोद, है ना। चलिए, अमित जो है वो दो सौ रुपये इन्वेस्ट करता है या दो सौ रुपये जमा करता है, विनोद एक सौ बीस रुपये जमा करता है और चंदू एक सौ अस्सी रुपये जमा करता है। तो अब यहाँ पर इन तीनों ने कुछ पैसे जमा किए और टोटल कितना हो गया, पाँच सौ। तो अगर मैं आपसे पूछूं अमित का PERCENTAGE कितना होगा, विनोद का PERCENTAGE कितना होगा या चंदू का PERCENTAGE कितना होगा, तो हम कैसे निकालेंगे? तो हमको पता है कि अमित ने कितने दिए होंगे, दो सौ, और टोटल कितना है पाँच सौ, तो बटे में कौन आएगा, पाँच सौ इंटू हंड्रेड। बोलिए ये अमित का PERCENTAGE आएगा। इसी प्रकार विनोद का कितना आएगा, तो देखिए विनोद ने कितने दिए, एक सौ बीस, टोटल कितना था पाँच सौ इंटू हंड्रेड। बोलिए क्लियर है? तो ये विनोद का जाएगा। इसी प्रकार हम चंदू का भी निकाल सकते हैं, है कि नहीं? तो देखिए अगर यहाँ पर आपके सामने मैं दो तीन बेसिक कंसेप्ट्स रखना चाहूँ तो पहला कंसेप्ट या पहला पॉइंट तो यही होगा कि A is what percent of B, या ए बी का कितना प्रतिशत है, ये कैसे निकाला जाए। तो यहाँ पर हम इसको अमित को ए और विनोद को बी मान लेते हैं। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ अमित विनोद का कितना परसेंट है, A is what percent of B, A B का कितना प्रतिशत है। तो अब देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर दो नंबर्स को कंपेयर कर रहे हैं। कौन है वो दो नंबर्स? एक है अमित का दो सौ, दूसरा है विनोद का एक सौ बीस। अब मुझे ये देखना है कि किसको किससे कंपेयर किया जा रहा है। अमित विनोद का कितना प्रतिशत है। तो देखिए यहाँ पर टोटल कौन है, टोटल पे अमित है या टोटल पे विनोद है, किसको किससे कंपेयर कर रहे हैं? तो अमित को विनोद से कंपेयर कर रहे हैं, तो हम मान के चलेंगे कि जो जिससे कंपेयर किया जा रहा है यही टोटल है, यानी विनोद ये जो है ये क्या है, टोटल है। तो अब देखिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ ए बी का कितना प्रतिशत है, तो यहाँ पर जो बेसिक फॉर्मूला बनना चाहिए वो ऐसा बनना चाहिए कि A upon B into hundred. बोलिए क्लियर है, यहाँ से हमको आंसर मिल जाएगा। इसी प्रकार देखिए दूसरा question, C is what percent of B, या सी बी का कितना प्रतिशत है। अब फिर से देखिए किसको किससे कंपेयर किया जा रहा है, सी बी का कितना प्रतिशत है, यानी आप सी को बी से कंपेयर कर रहे हैं, तो आप टोटल में किसको रखेंगे, सी को या बी को? तो इस बार हम टोटल में बी को रखेंगे। बोलिए क्लियर है, सी बी का कितना परसेंट है, अगेन कंपेयर बी से ही हो रहा है, किसको कंपेयर कर रहे हैं, सी को, इंटू हंड्रेड। बोलिए क्लियर है। तो अगर मैं यहाँ से आपसे पूछूं कि बी सी का कितना परसेंट है, बी सी का कितना प्रतिशत है, तो बताइए क्या बोलेंगे हम फॉर्मूला। तो यहाँ पर देखिए बी को किससे कंपेयर किया जा रहा है, सी से, तो हम यहाँ पर लिखेंगे बी बटा सी इंटू हंड्रेड। तो हमको यहाँ पर ध्यान देना होगा कि किसको किससे कंपेयर किया जा रहा है। यहीं पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है। इंपॉर्टेंट बात क्या है देखिए, इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये पॉइंट है, ए बी से कितने प्रतिशत अधिक है। देखिए यहाँ पर बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, यहाँ पर हम समझने में गलती करते हैं कि किसको किससे कंपेयर किया जा रहा है। मैंने पूछा ए बी से कितने प्रतिशत अधिक है, तो मुझे बताइए मैं ए को बी से कंपेयर कर रहा हूं या मैं ए और बी के अंतर को बी से कंपेयर कर रहा हूं। तो आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ए बी से कितने प्रतिशत अधिक है। तो पहले तो ये निकालिए कि कितना अधिक है। तो देखिए ए बी से कितना अधिक है, अमित विनोद से कितना अधिक है, तो 200 और 120 कितना अधिक हो गया बताइए, 80 अधिक हो गया कि नहीं हो गया। यानी अमित विनोद से कितने कितना अधिक है, 80। तो क्या 80 प्रतिशत अधिक है? नहीं, अभी तो नंबर आया है, PERCENTAGE तो अब निकलेगा। अब इस अधिक वाली संख्या को किससे कंपेयर करना है, तो देखिए बी से, किससे, बी से। तो बटे में कौन आएगा, तो 80 बटा बी, बी यानी विनोद, यानी 120 इंटू हंड्रेड, और ये होगा हमारा सही आंसर। कैंसिल आउट करने पर ये हो जाएगा 200 बटा तीन परसेंट, या आप इसको डेसिमल में भी लिख सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई होगी। समझने लायक बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर क्या है कि किसको किससे कंपेयर किया जा रहा है, ए को बी से या ए और बी के अंतर को बी से कंपेयर किया जा रहा है। इसी प्रकार नेक्स्ट पॉइंट ध्यान से देखिए, बी सी से कितने प्रतिशत कम है? पहले तो ये बताइए कि बी सी से कितना कम है। तो आप देखिए बी और सी, बी सी से कितना कम है, विनोद चंदू से कितना कम है, तो आप बोलेंगे सिक्सटी। कितना कम है? सिक्सटी। तो क्या सिक्सटी परसेंट आंसर होगा? नहीं, अभी तो मुझे कंपेयर करना है। किससे कंपेयर करना है? सी से। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, सिक्सटी अपॉन सी यानी चंदू, एक सौ अस्सी इंटू हंड्रेड। बोलिए क्लियर है? तो इस तरीके से हम यहाँ पर PERCENTAGE निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा hundred upon three percent. Decimal में लिखना चाहें तो thirty three point three three percent लिख सकते हैं, फ्रैक्शन में लिखना चाहें तो thirty three one by three percent लिख सकते हैं। फिर तो ऑप्शन पर डिपेंड करेगा कि किस फॉर्मेट में आंसर दिया है। तो हम यहाँ पर क्या क्या चीज़ें सीखी हमने, हमने यहाँ पर PERCENTAGE निकालना सीखा और ये सीखा कि किसको किससे कंपेयर किया जा रहा है। पहले दो केसेस में नंबर्स को डायरेक्ट कंपेयर किया जा रहा था, आगे वाले दो केसेस में आपको दोनों के अंतर को किसी एक संख्या से कंपेयर किया जा रहा था। तो इस बात पर ध्यान देना बहुत अच्छे से, है ना। अब देखिए PERCENTAGE हम लोग निकालते कैसे हैं, तो आपको ये तो समझ में आ गया कि जब भी हमें PERCENTAGE निकालना होता है तो हम ऑब्टेन्ड मार्क्स या obtained number upon total number into hundred करते हैं। पर जब कभी हमें PERCENTAGE हटाना होता है तो हम क्या करते हैं, तो देखिए यहाँ पर एक छोटा सा हमने बचपन में एक बात सीखी थी, क्या, कि अगर हमें PERCENTAGE लगाना है, अगर हमें PERCENTAGE लगाना है तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते थे, बट अगर मुझे PERCENTAGE हटाना है तो मैं उसको डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर देता था। या ऐसे समझ के चलते हैं कि जहाँ पर PERCENTAGE है वो एक्चुअली वन बाय हंड्रेड के बराबर है। PERCENTAGE का मतलब क्या होता है, वन बाय हंड्रेड। तो अगर मैंने बोला ट्वेंटी परसेंट, तो आप क्या लिखेंगे इसको, ट्वेंटी इंटू PERCENTAGE हटा दीजिए, इसकी जगह वन बाय हंड्रेड रख दीजिए, तो PERCENTAGE हट गया। अब जो मिलेगा वो आपको एक नंबर मिलेगा या एक वैल्यू मिलेगी। तो जब कभी आपको PERCENTAGE लगाना होता है तो आप मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं, और जब आपको PERCENTAGE हटाना होता है तो आप डिवाइडेड बाय हंड्रेड करते हैं। ये बचपन में छोटी मोटे बेसिक्स हमने सीखे हुए हैं। चलिए अब हम देखेंगे कन्वर्जन। किसका कन्वर्जन? PERCENTAGE से डेसिमल में कन्वर्जन। चलिए देखते हैं। देखिए PERCENTAGE को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट किया जाए, तो हमने अभी अभी क्या बोला कि PERCENTAGE का मतलब ही क्या होता है, वन बाय हंड्रेड। तो अगर मुझसे बोला जाए ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का डेसिमल कन्वर्जन क्या होगा, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट की जगह आप एक बटा सौ लिख दें। और देखिए आप चाहें तो इसको काट भी सकते हैं, पच्चीस का टेबल अगर आपको आता है तो पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ होता है, आप काट देंगे। बट वो काटने के बाद जो वैल्यू मिलेगी वो फ्रैक्शन नहीं हो, वो डेसिमल नहीं होगी, वो फ्रैक्शन होगी। अगर डेसिमल में आंसर चाहिए तो एक सीधा सा तरीका बता रहा हूँ। जब कभी आपको डेसिमल में आंसर निकालने हो तो आप देखिए नीचे कितने ज़ीरो, दो ज़ीरो, और PERCENTAGE में हमेशा आपको कितने ज़ीरो मिलेंगे, दो ही ज़ीरो मिलेंगे। तो क्यों ना हम जब भी PERCENTAGE हटाएं तो दो संख्या के बाद दशमलव लगा दें, तो ये 0.25 हो जाएगा, बात खत्म हो गई। इसी प्रकार अगर मैं आपसे बोलूँ 125% तो इसका डेसिमल बताइए कितना होगा, तो जैसे ही आप PERCENTAGE हटाएंगे अपॉन में 100 आएगा, दो ज़ीरो हैं तो दो के बाद दशमलव, यानी ये 1.25। इतना तो मेरे ख्याल से अब हमें समझ में आने लगा होगा, है कि नहीं। चलिए यहाँ पर अगर मैं आपसे बोलूँ 25 का 10% निकालिए, तो देखिए 10% आप कैसे निकालेंगे, तो 25 इंटू, अब 10% को अगर मैं डेसिमल में कन्वर्ट करने को बोलूँ तो आप इसको 0.1 लिख सकते हैं क्या, या 0.10 भी तो लिख सकते हैं, है कि नहीं। कैसे, मैंने इसको डेसिमल में कन्वर्ट कैसे किया, जैसे ही PERCENTAGE हटाऊंगा दो संख्या के बाद दशमलव लगेगा, यानी 25 इंटू ज़ीरो पॉइंट वन हो जाएगा, और एक संख्या के बाद यहाँ पर मल्टीप्लाई करने के बाद दशमलव भी लग जाएगा। बोलिए क्लियर है। तो हम यहाँ पर बहुत ईजीली इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब देखिए डेसिमल से PERCENTAGE कैसे जाया जा सकता है, तो आपने यहाँ पर डिवाइडेड बाय 100 किया था, अब आप यहाँ मल्टीप्लाई बाय 100 कर दीजिए। देखिए अगर मैं आपसे बोलूँ 0.25, अब ये डेसिमल है, इसको PERCENTAGE बनाना है, तो आपने यहाँ पर डिवाइड किया था ना 100 से, अब एक बार एक काम करिए यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय 100 कर दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 25%। इसीलिए हम लोग बचपन में बोलते थे कि अगर PERCENTAGE हटाना है तो अपॉन 100 करिए और लगाना है तो मल्टीप्लाई बाय 100 करिए, है कि नहीं। तो अब यहाँ पर हमको कन्वर्जन तो समझ में आ गया कि डेसिमल में PERCENTAGE कैसे जाए बनाया जा सकता है या PERCENTAGE से डेसिमल कैसे बनाया जा सकता है। दूसरा, अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें सीखने की है। मैं आपसे बोलूँ किसी संख्या का कोई भी एक नंबर है, इसका 1%, इसका 10%, ये दो नंबर तो आपको एकदम मुँह जुबानी याद होनी चाहिए कि मैंने यहाँ पर नंबर बोला और आपने देखते ही साथ इसका 1% और इसी नंबर का आपने देखते ही साथ 10%, ये दो तो आपको तुरंत बन जाने चाहिए। कैसे बनेंगे, देखिए बहुत सीधा सा काम है। X का 1%, कोई एक नंबर है x, उसका 1%, कहने का मतलब क्या कि आपको x में 1/100 का गुणा करना है और नीचे दो ज़ीरो यानी कितनी संख्या के बाद दशमलव लगेगा, तो हम समझ सकते हैं कि दो संख्या के बाद दशमलव लग जाएगा, है कि नहीं। वहीं अगर मुझे 10% निकालना होगा तो x into ten by hundred करूंगा और इस बार दो संख्या के बाद दशमलव नहीं लगेगा, क्योंकि एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा तो अब एक ही ज़ीरो बचेगा, तो अब मुझे एक संख्या के बाद ही दशमलव लगाना पड़ेगा। तो ये दो चीज़ दिमाग में बिठा लीजिए।
वन परसेंट अपॉन हंड्रेड रहेगा तो दो के बाद डेसिमल लगेगा, टेन परसेंट अपॉन टेन रहेगा तो एक संख्या के बाद दशमलव लगेगा। तो अब मैं यहाँ पर अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस करवाऊँ आपकी कि चलिए मुझे बताइए वन ट्वेंटी थ्री का वन परसेंट, वन ट्वेंटी थ्री का वन परसेंट कितना होगा? तो देखिए ज़ीरो तो कटने नहीं है तो नीचे दो ज़ीरो रहेंगे, तो हम क्या बोलेंगे वन पॉइंट टू थ्री, ये होगा इसका वन परसेंट। अगर मैं आपसे बोलूँ वन पॉइंट टू थ्री का टेन परसेंट, टेन परसेंट कितना होगा बताइए? तो देखिए टेन अपॉन हंड्रेड में एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा और नीचे एक ज़ीरो बचेगा, तो यहाँ पर एक संख्या के बाद दशमलव लगाएं ट्वेल्व पॉइंट थ्री। बोलिए क्लियर है? तो आपको एक परसेंट और दस परसेंट निकालना बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा। एक दो एग्जाम्पल और ले लेता हूँ मैं। एक नंबर आप भी कुछ मन में सोच सकते हैं, जैसे मेरे दिमाग में अभी जो मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड नंबर्स आ सकते थे तो वो कुछ ऐसे आ सकते थे सेवन ट्वेंटी थ्री। तो अब सेवन ट्वेंटी थ्री का अगर मैं आपसे बोलूँ वन परसेंट तो आप तुरंत बता सकते हैं seven point two three. Ten percent पूछूंगा तो आप तुरंत बता सकते हैं सेवेंटी टू पॉइंट थ्री। बोलिए क्लियर है? तो मेरे ख्याल से एक चीज़ तो हमें यहाँ पर ये समझ में आ गई कि वन परसेंट और टेन परसेंट निकालना आसान है, और वन परसेंट और टेन परसेंट निकालना आसान है तो क्या इसी तरीके से या इसी की मदद से मैं दो, तीन, चार, पाँच, छः परसेंट भी निकाल सकता हूँ? तो देखिए बहुत सिंपल निकाल सकता हूँ। कैसे? अगर आपके पास वन परसेंट की वैल्यू है तो क्यों ना आप उसको डबल कर दें, और जब भी आप वन परसेंट को डबल करेंगे तो आपको टू परसेंट मिलेगा, आप उसको ट्रिपल करेंगे तो थ्री परसेंट मिलेगा, आप उसको फोर टाइम्स करेंगे तो फोर परसेंट मिलेगा, आप उसको फाइव टाइम्स करेंगे तो फाइव परसेंट मिलेगा। यानी एक परसेंट की वैल्यू निकालना बहुत आसान है। इसी में दो को गुणा कर दें तो दो परसेंट, तीन का गुणा कर दें तो तीन परसेंट, चार का गुणा करेंगे तो चार परसेंट, जिस नंबर का गुणा करेंगे वो परसेंट निकल आएगा। टेन परसेंट के साथ भी सेम सीन है, बस यहाँ पर मल्टीपल टेन के चलेंगे। तो यहाँ से अगर मैं आपसे बोलूँ ट्वेंटी परसेंट निकालो तो देखिए टेन परसेंट तो आपने देखकर ही निकाल लिया था, इंटू टू कर दीजिएगा तो ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा, इंटू थ्री कर देंगे तो थर्टी परसेंट आ जाएगा, इंटू फोर कर देंगे तो फोर्टी परसेंट आ जाएगा। बोलिए क्लियर है, है ना? तो एक नंबर का टेन परसेंट, ट्वेंटी, थर्टी बहुत ईजी है निकालना और टू, थ्री, फोर भी बहुत ईजी है निकालना। तो हम यहाँ पर बेसिक समझ रहे थे कि कैसे नंबर का वन परसेंट, टेन परसेंट और वन से टू, थ्री, फोर, फाइव और टेन से ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी ईजीली निकाला जा सकता है, सिर्फ मल्टीप्लाई ही करना होगा। तो हमने यहाँ पर PERCENTAGE से डेसिमल देखा और रिवर्स भी देखा कि डेसिमल से PERCENTAGE कैसे बनेगा। अब हम देखेंगे PERCENTAGE से फ्रैक्शन कैसे बनेगा। चलिए देखते हैं।
देखिए, percentage to fraction conversion is one of the most important part of the entire percentage. कहने का मतलब क्या है कि अगर आपको PERCENTAGE से फ्रैक्शन निकालते बनने लगा तो फ्रैक्शन हमारा काफ़ी काम आसान कर देता है, स्पेशली कुछ टिपिकल वैल्यूज़ के लिए। तो चलिए पहले समझ लेते हैं कि PERCENTAGE से फ्रैक्शन कैसे बनाना है। अब देखिए, हम सभी को पता है PERCENTAGE का मतलब क्या होता है, एक बटा सौ या वन अपॉन हंड्रेड। अगर मैं आपसे बोलूँ ट्वेंटी परसेंट तो आप इसको ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड बोल सकते हैं। पर अगर आपने इस हंड्रेड के दो ज़ीरो को देखिए ऊपर डेसिमल लगा दिया तो ये ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो, तो ये फ्रैक्शन नहीं है तो डेसिमल हो गया ना। फ्रैक्शन कैसे बनाएंगे? आप इसे डेसिमल ना लगाकर इनको आपस में कैंसिल आउट करें। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, टू का टेबल पढ़ेंगे वन, टू का टेबल पढ़ेंगे फाइव, तो ये जो वन बाय फाइव आया ना, अब मैं इसको बोलूँगा फ्रैक्शन वैल्यू, फ्रैक्शन। तो देखिए अपॉन हंड्रेड तो करना ही है, PERCENTAGE की जगह अपॉन हंड्रेड करना है। अगर आपने उस हंड्रेड के दशमलव में कन्वर्ट कर दिया तो डेसिमल वैल्यू, और उसको अगर आपने काट दिया, कट सके तो काट दिया तो वो फ्रैक्शनल वैल्यू हो जाता है। तो ये भी कोई बहुत बड़ा मेरे ख्याल से रॉकेट साइंस तो नहीं है। तो अगर मैं आपसे आपके सामने PERCENTAGE देते जाऊं और बोलूं उसका फ्रैक्शन बताते जाइए तो क्या बहुत बड़ी बात होगी क्या? अब जैसे टेन परसेंट का फ्रैक्शन क्या होगा, तो आपको टेन अपॉन क्या करना है, हंड्रेड करना, और जो कैंसिल हो वो काट लेना, एक बटा दस, ये आ गया फ्रैक्शन। इसी प्रकार मैं अगर आपसे बोलूँ ट्वेल्व परसेंट का फ्रैक्शन, तो देखिए ट्वेल्व परसेंट को क्या बोलूँगा, ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड, क्या किससे कैंसिल हो पाएगा, फोर से, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव। कट गया तो काट लेंगे, नहीं कटता तो कोई दिक्कत नहीं थी। Three by twenty five is fraction value, किसकी, ट्वेल्व परसेंट की। तो आप ट्वेल्व परसेंट की जगह थ्री बाई ट्वेंटी फाइव भी यूज़ कर सकते हैं। बोलिए क्लियर है? तो देखिए PERCENTAGE से फ्रैक्शन निकालना कोई बहुत बड़ी बात है क्या? बिल्कुल भी नहीं, बड़े आराम से निकल जाएगा। तो चलिए अगर मैं आपसे अब बोलूं कि सेवेंटी फाइव परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू बताइए तो कैसे निकालेंगे? देखिए सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड करेंगे, है ना, और यहाँ से मैं ट्वेंटी फाइव का टेबल पढ़ूंगा तो ये थ्री टाइम्स में और ये फोर टाइम्स में कैंसिल, फ्रैक्शनल वैल्यू होगी थ्री बाई फोर। तो मेरे ख्याल से अब आपको ये समझ में आ गया। बट यहीं अगर मैं आपसे बोलूँ कि इसका उल्टा करिए, यानी मैंने आपको एक फ्रैक्शनल वैल्यू दे दी है सपोज टू बाय फाइव, और मैं अब आपको बोलूँ कि आप इसे PERCENTAGE में कन्वर्ट करिए, तो देखिए PERCENTAGE लगाने के लिए हमें बचपन से पता है हम मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं, तो यहाँ पर भी हम मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड ही करेंगे। तो अब यहाँ पर जब मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड अपॉन फाइव, और इसको कैंसिल करने पर आएगा फोर्टी परसेंट। बोलिए क्लियर? तो देखिए हमें सिर्फ PERCENTAGE टू फ्रैक्शन नहीं आना चाहिए, फ्रैक्शन से PERCENTAGE भी पता होना चाहिए। और अगली स्लाइड हमारी उसी के ऊपर है कि कैसे हम परसेंट फ्रैक्शन वैल्यूज़ का PERCENTAGE निकाल सकते हैं या किन फ्रैक्शनल वैल्यूज़ का PERCENTAGE हमें पता होना चाहिए, या सीधा कहूँ तो याद ही होना चाहिए। चलिए देखते हैं।
देखिए जैसा कि मैंने अभी आपको बताया फ्रैक्शन से PERCENTAGE निकालना बहुत आसान है, आपको सिर्फ मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना है। पर यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ तो आपको पता होनी चाहिए। ये देखिए लेफ्ट में मैंने दस वैल्यूज़ और यहाँ कुछ दस वैल्यूज़ लिख रखी हैं, तो ये आखिरी नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारी हैं, पर सबसे पहले बेसिक पे इनको याद होना चाहिए। इनमें से कुछ आपको डेफिनेटली याद होंगी। जैसे पहला वैल्यू वन, वन का मतलब हंड्रेड। कैसे? देखिए फ्रैक्शन में अगर मैं वन बोलूँ तो वन अपॉन वन होता है ना, और जैसे ही मैं इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो कोई भी एक चीज़ जो पूरी है, कंप्लीट है, वन है, उसे हम क्या बोलेंगे? हंड्रेड परसेंट। वहीं वन बाई टू या एक बटा दो क्या बोलेंगे उसे? Fifty percent. One by three, one third, एक तिहाई क्या बोलेंगे? Thirty three one by three percent, या इसे हम thirty three point three three percent भी लिखते हैं, तो ऐसा भी लिखा आपको दिख सकता है। अगला जैसे one point four, one point four यानी एक चौथाई, एक के चार हिस्से, तो कितना परसेंट बनेगा? ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो वन बाय फाइव कितना होगा? तो देखिए एक के पाँच हिस्से, वन बाय फाइव यानी ट्वेंटी परसेंट। अब यहाँ से इतनी वैल्यूज़ तो मेरे ख्याल से आपको याद ऑलरेडी होगी। दिक्कत शुरू होती है वन बाय सिक्स से, जिनने पहले नहीं पढ़ा उनके लिए यहाँ से आगे की वैल्यूज़ याद करना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए इनमें कुछ सिंपल वैल्यूज़ भी हैं, कुछ को आप रिलेट करके याद रख सकते हैं। तो मैं इन दोनों तरीकों से आपको समझाने की कोशिश करूँगा, कोशिश करूँगा कि आपको यहीं पर ये वैल्यूज़ याद हो जाए। जैसे one by six, one by six का मतलब होता है सिक्सटीन टू बाई थ्री। अब सिक्सटीन टू बाई थ्री को मैं क्या बोल सकता हूँ, तो मैं इसको sixteen point six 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 six, और ये नॉन टर्मिनेटिंग है तो ये sixteen point six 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 भी लिखा रहेगा, या कभी-कभी आपको लास्ट में ऐसा सेवन लिख देगा। तो ये वन बाई सिक्स की वैल्यू होती है क्या, sixteen point six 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 percent, ये होता है वन बाई सिक्स की। याद कैसे रखेंगे? देखिए वन बाई सिक्स, और देखिए यहाँ पर कितने सारे छः दिख रहे हैं ना, six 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 six, तो sixteen point six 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 six, तो किसकी वैल्यू होगी वो? वन बाई सिक्स की। इसी प्रकार वन बाई सेवन, देखिए वन बाई सेवन को कैसे याद रखना है, तो सात का डबल कितना होता है? चौदह, और two by seven, fourteen two by seven, या फिर इसको fourteen point two eight percent भी बोलते हैं। इसको कैसे याद रखेंगे? देखिए सात का दुगना चौदह और चौदह का दुगना अट्ठाईस, तो हम इसको याद रख सकते हैं वन बाय सेवन कितना होता है, तो चौदह दशमलव अट्ठाईस या फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं, one by eight, one by eight कितना होता है, one by eight is twelve, one by two या ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। कैसे याद रखेंगे? देखिए वन बाय फोर का याद था ना आपको, वन बाय फोर कितना था, twenty five percent. One by four को और आधा कर लूँगा तो वन बाई एट बनेगा कि नहीं, वन बाय फोर को और आधा किया तो वन बाई एट, तो पच्चीस का आधा साढ़े बारह, ये हो गया वन बाई एट का PERCENTAGE.
बोलिए क्लियर है? वन बाई नाइन कितना होता है? इलेवन वन बाई नाइन, या इसे हम इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट भी बोलते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। इसी प्रकार वन बाई टेन, टेन परसेंट बहुत सिंपल है, one by eleven, one by eleven is nine one by eleven होता है, nine one by eleven. Nine one by eleven को हम जब डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो हम इसको nine point zero nine zero nine, और ये भी नॉन टर्मिनेटिंग है तो हम इसको कभी-कभी nine point zero nine percent भी बस इतना बोल देते हैं। तो याद रखिएगा वन बाई इलेवन क्या होता है, नाइन पॉइंट ज़ीरो नाइन। अब यहाँ से वन बाई इलेवन और वन बाई नाइन को आपस में रिलेट करके याद रख सकते हैं। ऐसा समझ लीजिए नौ और ग्यारह दोस्त हैं, एक बटा नौ से पूछोगे तो इलेवन पॉइंट वन वन बोलेगा और एक बटा ग्यारह से पूछोगे तो nine point zero nine zero nine बोलेगा। बोले क्लियर है? याद रख हो सकता है इसको, one by nine is eleven point one one और one by eleven is nine point zero nine percent. तो हम इसको आपस में रिलेट करके याद रख सकते हैं। चलिए one by twelve, one by twelve क्या होता है? Eight one by three percent या eight point three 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 continue जाता जाएगा तो eight point three three percent याद रहेगा। चलिए वन बाई थर्टीन याद कर लीजिए, seven one nine by thirteen, one by thirteen is seven nine by thirteen percent. One by fourteen, one by fourteen is seven one by four seven, seven one by seven. कैसे याद रखेंगे? देखिए इसको हम डेसिमल में सेवन पॉइंट वन फोर भी बोलते हैं। One by fourteen is what, seven point one four decimal में अगर मैं कन्वर्ट करूँगा तो। तो अब यहाँ पर आपको वन बाई सेवन याद था कि नहीं? देखिए वन बाई सेवन का हमने क्या बोला था, फोर्टीन पॉइंट टू एट। तो अगर मैं वन बाई सेवन को आधा कर दूँ तो वन बाई फोर्टीन बन जाता है। तो यहाँ पर फोर्टीन पॉइंट टू एट को भी आधा कर देता हूँ तो फोर्टीन का आधा सेवन और टू एट का आधा वन फोर, तो सेवन पॉइंट वन फोर is percentage value of one by fourteen. One by fifteen बहुत ईजी वैल्यू है, देखिए याद रख लीजिए, six two by three percent और सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट, और ये six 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 indefinitely चलता जाएगा, इन्फिनाइटली चलता जाएगा, नॉन टर्मिनेटिंग है ये। तो चलिए नेक्स्ट नंबर वन बाई सिक्सटीन देख लेते हैं। One by sixteen is six one by four, इसको हम सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट भी बोल सकते हैं। अब देखिए वन बाई एट याद था ना आपको, twelve point five, one by eight is twelve point five. अगर वन बाई एट को और आधा करूँगा तो ये वन बाई सिक्सटीन हो जाएगा। तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव को भी और आधा कर दीजिए तो छः का हो जाएगा, सॉरी बारह का हो जाएगा छः, और ये फाइव लास्ट में ज़ीरो ऐसे समझ लेते हैं ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो six point two five is one by sixteen percent. अब यहाँ से थोड़ा सा रिवर्स चलने की कोशिश करना, वन बाई ट्वेंटी, देखिए आपको वन बाई फाइव याद था, one by five is twenty percent, so one by twenty कितना होगा, one by twenty is five percent. Same यहाँ पर ट्वेंटी फाइव परसेंट के लिए भी, if one by four is twenty five percent, so what is one by twenty five, One by twenty five is four percent, one by two is fifty percent, तो वन बाई फिफ्टी कितना होगा? Two percent. One by one is hundred percent, तो one by hundred is one percent. तो मेरे ख्याल से आपको ये फ्रैक्शनल वैल्यूज़ याद हो गई होंगी। तो देखिए, सिर्फ फ्रैक्शन और इनके PERCENTAGE इतना याद करने से काम नहीं चलेगा, आपको इनके मल्टीपल्स भी याद होने चाहिए। मल्टीपल्स कहने का मतलब, अब जैसे आपने वन बाई थ्री तो याद कर लिया, पर कहीं आपको टू बाई थ्री दे दिया तो अब आप इसका PERCENTAGE क्या लिखेंगे, या आपको टू बाई थ्री का PERCENTAGE दे दिया, अब आपको फ्रैक्शन निकालने बोल दिया जाए तो क्या करेंगे। तो याद रखिएगा कि अगर मल्टीपल है तो मल्टीपल के फॉर्म में ही होंगे। जैसे one by three thirty thirty three point three three percent होता है, तो टू बाई थ्री जस्ट इसका डबल होगा, यानी sixty six point six six percent. इसी प्रकार मैं अगर आपसे बोलूँ थ्री बाई फोर, तो देखिए वन बाई फोर तो आपको याद है ना, ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो थ्री बाई फोर कितने टाइम्स होगा इसका? इसका थ्री टाइम्स होगा, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का भी ये थ्री टाइम्स हो जाएगा, तो पच्चीस तिया पचहत्तर परसेंट हो जाएगा। ऐसे ही मैं अगर आपसे टू बाई फाइव बोलूँ तो देखिए one by five is twenty, one by five is twenty, तो टू बाई फाइव यानी जस्ट डबल ट्वेंटी टू ज़ा ये फोर्टी परसेंट हो जाएगा। सेम अगर मैं इसको थ्री बाई फाइव पूछूंगा तो क्या बोलूँगा, तो देखिए one by five is twenty, तो three by five is three times, तो ट्वेंटी इंटू थ्री सिक्सटी हो जाएगा। फोर बाई फाइव कितना होगा, ट्वेंटी का फोर टाइम्स यानी एटी परसेंट हो जाएगा। तो आपको इनके मल्टीपल्स भी याद होने चाहिए। तो कभी-कभी हमसे मल्टीपल्स भी अभी सवाल कर देता है। जैसे अगर आपके सामने लिख दूं 44.44% का फ्रैक्शन बताओ, तो 44.44% का फ्रैक्शन तो हमने ये तो नहीं पढ़ा, पर हमने 11.11% तो पढ़ा है ना। 11.11 कितना होता है, वन बाय नाइन होता है। 11.11% is one by nine. तो ये अगर इसका फोर टाइम्स है तो यहाँ पर ये भी कितना टाइम्स हो जाएगा, फोर टाइम्स, तो इसका फ्रैक्शनल वैल्यू फोर बाय नाइन आएगा। तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल है, इजी है। चलिए अब थोड़ा सा हम क्वेश्चंस पर नज़र डाल लेते हैं। बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस के साथ शुरुआत कर रहे हैं। Find percentage value of two by three, दो बटा तीन की PERCENTAGE वैल्यू। देखिए दो बटा तीन का पहले मतलब समझ लेते हैं। दो बटा तीन का मतलब क्या होता है कि टोटल कितने हिस्से हैं, तीन हिस्से हैं। यहाँ पर डायग्राम पे समझ लीजिए, यहाँ पर ये एक हिस्सा है, ये एक हिस्सा है और ये एक हिस्सा है, कुल मिलाकर कितने हिस्से हो गए, दो। अब आपको दो बटे तीन की वैल्यू निकालनी है। दो बटा तीन मतलब आपको इन तीन में से दो को एक साथ लेना है और इसका PERCENTAGE वैल्यू बताना है, है ना। कैसे निकालेंगे, तो इसको ऐसा समझ लीजिए, तीन को अगर मैं सौ मान लेता तो एक को कितना मानता, तो ये सौ बटा तीन हो जाता।
तो दो को कितना मानूंगा, तो ये दो सौ बटा तीन हो जाएगा, और दो सौ बटा तीन परसेंट को अगर मैं थोड़ा सा कन्वर्ट करके लिखूंगा तो कितना आएगा, ये हो जाएगा sixty six two by three percent. बोलिए क्लियर। और वैसे भी आपको वन बाई थ्री तो याद था ना, वन बाई थ्री कितना होता है, thirty three one by three percent. तो ये two by three just double हुआ कि नहीं हुआ देखिए, और डबल हुआ तो यहाँ पर भी ये वैल्यू डबल हो गई। तो डायग्राम के हिसाब से भी समझ सकते हो, और अगर आपको फ्रैक्शनल वैल्यूज़ याद हैं तो भी आप बता सकते हैं इजीली। अब जैसे यहाँ पर ही देख लीजिए, अगर मैं आपसे बोलूँ find the percentage of four by seven, तो फोर बाई सेवन का मतलब टोटल सात हिस्से हैं, इसमें से आपको कितने चाहिए, एक दो तीन चार। तो हम चाहते तो इसको सेवन इक्वल्स टू हंड्रेड और फिर वन की वैल्यू और फिर फोर की वैल्यू, ये जनरल मेथड मतलब यूनिटरी मेथड हो जाएगा, बिल्कुल बेसिक हो जाएगा। अगर मुझे आपको डायरेक्ट आंसर बताना है तो क्या करूँगा, वन बाई सेवन तो मुझे याद है ना, कितना होता है fourteen two by seven percent है ना। तो मुझे बताइए फोर बाई सेवन कितना होगा। तो फोर बाई सेवन के लिए हम क्या करेंगे, इसमें उठाकर फोर का मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो बताइए कितना आएगा, ये फोर्टीन इंटू फोर फिफ्टी सिक्स, और यहाँ पर ये फोर का मल्टीप्लाई जो है इस टू के साथ भी होगा, तो ये हो जाएगा एट बाई सेवन। अब देखिए यहाँ पर जैसे ही एट बाई सेवन हुआ, यानी ये नंबर जो है, ये जो टोटल नंबर है ये वन से ज़्यादा हो गया है ना। तो हम इसको क्या बोलेंगे, fifty six plus eight by seven को मैं one plus one by seven भी तो बोल सकता हूँ ना। एट बाई सेवन is what. अच्छा आप इसको सॉल्व करेंगे ना तो देखिए क्या आता है, सेवन वन ज़ा सेवन प्लस वन एट, एट बाई सेवन। तो इस वन को मैं उठाकर कंप्लीट नंबर के साथ जोड़ देता हूँ, ये कितना हो जाएगा fifty seven one by seven. बोले क्लियर है। एक और नंबर देख लेते हैं, आपको PERCENTAGE निकालना है वन टू बाई थ्री का। अब देखिए वन कंप्लीट का मतलब one plus two by three, और मैंने आपको वन का फ्रैक्शनल वैल्यू कितना बताया था, हंड्रेड बताया था, प्लस टू बाई थ्री का अभी अभी हमने दो बार निकाल लिया, sixty six two by three, सबको ऐड कर लेंगे कितना हो जाएगा one sixty six two by three percent ये हो जाएगा। अब देखिए ये जो फ्रैक्शन वाली वैल्यू ये अगर वन से बड़ी हो गई होती तो फिर मैं उस वन को साइड में ले लेता और फिर इसमें ऐड करके फिर इस वैल्यू को वापस छोटा कर देता, बट अभी ऐसा कुछ नहीं था। यहाँ पर देखिए नाइन बाई एट, इसका मुझे PERCENTAGE निकालना है। नाइन बाई एट ये वैल्यू जो है ये वन से बड़ी है या छोटी है, तो आप देखकर बता सकते हैं ये वैल्यू वन से बड़ी है, तो पहले वन को बाहर निकाल लीजिए, प्लस अब देखिए आठ में से आठ वन कैसे बनेगा, तो मैं इसको ऐसा बोल सकता हूँ क्या कि नौ को आठ प्लस वन अपॉन एट, और इसको मैं again eight upon eight is one plus one by eight, तो इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ। तो वन की वैल्यू हंड्रेड होती है और वन बाई एट की वैल्यू ट्वेल्व पॉइंट फाइव होती है। तो यहाँ पर मैं किसको कितना बोल सकता हूँ, one hundred and twelve point five percent. बोलिए क्लियर है। मेरे ख्याल से आपको फ्रैक्शन से PERCENTAGE और PERCENTAGE से फ्रैक्शन निकालते बनने लगा है। क्या आपसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछे जाएंगे? तो बिल्कुल भी नहीं, आपको ये क्वेश्चंस आने के चांसेस ना के बराबर हैं। हाँ, कुछ इस टाइप का या इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, बट ये वैल्यूज़ तो बिल्कुल भी नहीं आने वाली। तो चलिए अब थोड़ा सा क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे वो भी देख लेते हैं।
तो देखिए क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति अपने मासिक आय का चार बटा सात हिस्सा बचत करता है, उसके खर्च का प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए चार बटा सात हिस्से का क्या मतलब होता है? चार बटा सात हिस्से का मतलब होता है टोटल सात हिस्सा थे जिसमें से चार हिस्से उसने बचा लिए। चार बटा सात बचाने का मतलब, बचत का मतलब इतना उसने बचा लिया। तो बताइए खर्चा कितना किया होगा? तो सात में से अगर चार बचा लिया है तो जो तीन है वो उसने खर्चा कर दिया होंगे। तो अगर मैं आपसे पूछूं इसके खर्च का फ्रैक्शन बताओ, खर्च का फ्रैक्शन कितना होगा, तो आप बोलेंगे तीन बटा सात। बोलिए क्लियर। और इसी खर्च का वो मुझसे PERCENTAGE भी पूछ रहा है, तो क्यों ना मैं इसको यहीं से PERCENTAGE निकाल दूं। वन बाय सेवन का PERCENTAGE याद है आपको, fourteen two by seven percentage था, है कि नहीं? तो बताइए थ्री बाय सेवन का कितना होगा? तो मल्टीप्लाई बाय थ्री कर देता हूँ, थ्री बाय सेवन कैसे निकालूंगा? ये देखिए यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई बाय थ्री बाय सेवन, चार दिया बारह का दो, फोर्टी टू, और फिर इस तीन का मल्टीप्लाई यहाँ भी करना होगा, तो ये तीन दूनी छः बटे सात परसेंट। अब देखिए ये जो नंबर है ना, ये अभी वन से कम है, जिस दिन ये वन से ज़्यादा हो जाएगा मैं इसका वन साइड निकाल के वापस इसमें जोड़ दूंगा। तो मेरे ख्याल से इसका आंसर आपको क्लियर होगा, forty two six by seven percent. बोलिए क्लियर। छोटा सा क्वेश्चन था। चलिए अब हम चलते हैं अपने टाइप वाइज क्वेश्चंस की तरफ। सबसे पहले सबसे बेसिक और सबसे इंपॉर्टेंट टाइप नंबर वन की तरफ देखते हैं। जिन लोग जिन लोगों का पहली बार है या जो नया नया शुरू कर रहे हैं उनके लिए टाइप नंबर वन टू थ्री ये बहुत बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं बेसिक बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चंस। टाइप नंबर वन का हमारा पहला क्वेश्चन है, दो पचास का कितना प्रतिशत है? इसको कुछ इस तरीके से समझ लीजिए कि आपको दो नंबर मिले हैं पचास में से, दो बटे पचास, कुछ ऐसी समझ लेते हैं। PERCENTAGE निकालने के लिए इंटू हंड्रेड करते थे, है कि नहीं? तो इसको काट लेंगे, ये कितना आ जाएगा, दो बार में कटेगा और दो दूनी चार परसेंट, ये मेरा आंसर होगा। तो option B will be correct. बोलिए क्लियर है। चलिए आगे देखिए, 1.14 एक्सप्रेस्ड एज परसेंट ऑफ 1.9, एक दशमलव एक चार का प्रतिशत एक दशमलव नौ के आधार मानकर ज्ञात करें। नौ को, यानी आपको एक दशमलव नौ को आधार मानना है, तो बेसिकली करना क्या है, 1.14 और आधार जिसको मानते हैं उसको नीचे लिखते हैं, जो टोटल होता है उसको नीचे लिखते हैं, यानी 1.9 नीचे आएगा इंटू हंड्रेड, कितना आएगा बताइए। तो अगर मैं इसको डेसिमल्स के हिसाब से कैंसिल करूँ तो देखिए दो डेसिमल इधर खसके हैं तो यहाँ पर भी दो डेसिमल खसकाऊंगा, तो ये कितना हो जाएगा एक सौ चौदह बटे एक सौ नब्बे इंटू हंड्रेड नाइन्टी, जीरो से जीरो कैंसिल कर लेंगे, आंसर कितना आएगा सिक्सटी परसेंट। बोलिए क्लियर है। मेरे ख्याल से आपको इसको काट लेंगे, नाइनटीन का टेबल आपको आता है तो वन टाइम्स में और ये सिक्स टाइम्स में और टेन बचेगा, सिक्सटी परसेंट आपका आंसर होगा, यानी option C will be your correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं।
पैंसठ gram is what percent of two K G. पैंसठ ग्राम दो ग्राम दो किलो का कितना प्रतिशत है? देखिए बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, मैं यहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, इनको बहुत फुर्ती में बनाएंगे अपन। देखिए क्या करना है, कौन किसका कितना परसेंट, सिक्सटी फाइव ग्राम दो किलो का कितना परसेंट है, ऊपर कौन आएगा सिक्सटी फाइव ग्राम, नीचे दो किलो, और दो किलो का मतलब दो इंटू हंड्रेड लिखना है या दो हज़ार इंटू हंड्रेड लिखना है। तो देखिए PERCENTAGE निकालते वक्त एक बात का ध्यान रखें, जिन दो नंबर्स का PERCENTAGE निकाल रहे हो उनकी यूनिट भी सेम होनी चाहिए। अगर मैं आपसे पूछूं एक घंटा एक दिन का एक डे का कितना परसेंट होता है, तो क्या आप एक बटा एक इंटू हंड्रेड लिखेंगे या एक बटा ट्वेंटी फोर इंटू हंड्रेड लिखेंगे? तो आपने ट्वेंटी फोर क्यों लिखा? क्योंकि आपने एक दिन को पहले ट्वेंटी फोर आवर्स में कन्वर्ट किया और उसके बाद PERCENTAGE निकाला। ऐसा क्यों किया? ताकि यूनिट सेम रह सके। तो सबकॉन्शियसली या दिमाग के अंदर कहीं ना कहीं हम सब ये बात मानते हैं कि यूनिट सेम होनी चाहिए। तो मैं बस आपको वही बात कंफर्म कर दे रहा हूँ कि यूनिट सेम रखिएगा याद से, लीटर और किलो का PERCENTAGE नहीं निकाल लीजिएगा, ग्राम और ग्राम में निकालिएगा। दोनों को या तो ग्राम में कन्वर्ट कर लीजिए या दोनों को केजी में कन्वर्ट कर लीजिए, दोनों को आपको टनों में कन्वर्ट करना है तो टन में कन्वर्ट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं मुझे, बस दोनों का यूनिट सेम कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये बचा यहाँ पर ट्वेंटी, तो सिक्सटी फाइव अपॉन ट्वेंटी, इसको सॉल्व करेंगे तो आपको PERCENTAGE मिलेगा, कितना मिलेगा? Three point two five percent. अगला क्वेश्चन देखिए, if P percent of P is thirty six find then P is equals to. तो बेसिकली आपसे पूछा है किसी संख्या का या P का, P का P प्रतिशत छत्तीस के बराबर है, थर्टी सिक्स, P की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए कायदे से इसे लिखना क्या चाहिए, P into P upon hundred equals to thirty six. तो अगर मैं इस हंड्रेड को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये हो जाएगा P square equals to thirty six hundred, और थर्टी सिक्स हंड्रेड किसका स्क्वायर है? तो आप सभी को पता है सिक्सटी का स्क्वायर है, तो P equals to sixty, यानी option B will be the right answer. मेरे ख्याल से आपको क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, चौबीस कैरेट सोने को सौ फीसदी शुद्ध सोना माना जाता है, तो बाईस कैरेट सोने की शुद्धता शुद्ध मानने का प्रतिशत। चलिए तो बेसिकली आपसे बोला गया है कि अगर मेरा चौबीस कैरेट हंड्रेड परसेंट है तो बताइए ट्वेंटी टू कैरेट कितना परसेंट होगा। ये सिंपल सा क्वेश्चन है आपके सामने, कैसे निकालेंगे चलिए देखिए, इसको ऐसे ही समझ लीजिएगा कि अगर चौबीस सौ के बराबर तो एक कितने के बराबर, तो हम इसको बोल सकते हैं सौ बटा चौबीस, है कि नहीं। तो मेरा पास तो बाईस कैरेट था, तो बाईस कैरेट कितने के बराबर होगा, बाईस कैरेट होगा बाईस इंटू हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फोर के बराबर। तो आप इसको दो से काट लेंगे इलेवन, दो से काट लेंगे ये हो जाएगा ट्वेल्व। तो अब अगर आपको हंड्रेड अपॉइंट ट्वेल्व याद है। हंड्रेड अपॉइंट ट्वेल्व कहने का मतलब क्या? हंड्रेड अपॉइंट ट्वेल्व कहने का मतलब one by twelve into hundred. तो देखिए PERCENTAGE ही हो गया ना ये वन बाई ट्वेल्व का। तो अगर आपको वन बाई ट्वेल्व की वैल्यू याद है तो आप इलेवन बाई ट्वेल्व ईजिली निकाल सकते हैं। वन बाई ट्वेल्व कितना था? एट वन बाई थ्री। तो मुझे बताइए इसमें इलेवन की वैल्यू मल्टीप्लाई करने पर मुझे आंसर मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। अगर मैं इसको eight point three three percent बोलूँ, eight point three three percent is one by twelve, तो इलेवन बाई ट्वेल्व के लिए इलेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आंसर निकालने पर कितना आएगा? Ninety one point six seven percent. बोलिए क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ, zero point zero zero one is equal to, ये किसके बराबर है? एक परसेंट के, जीरो पॉइंट वन परसेंट के, टेन परसेंट के, zero point zero one percent के। तो देखिए मैंने आपको बोला था ना, दशमलव का कोई भी नंबर या फ्रैक्शन का कोई भी नंबर PERCENTAGE में कैसे चेंज होता है, तो आपको इसको मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना होता है। तो दो जीरो यानी दो दशमलव इधर खसक जाएंगे, तो ये हो जाएगा zero point one percent. Option B will be the right answer, बाकी सब गलत हो गए। बोलिए क्लियर? मैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा हूँ, सिंपल छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, इसलिए थोड़ा सा फास्ट भी चल रहा हूँ ताकि आपको स्लो भी ना लगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अब यहाँ से आपको क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड थोड़ा सा बढ़ा हुआ सा समझ में आएगा। क्वेश्चन क्या है? Twenty percent of A equals to fifty percent of B, then what percent of A is B? A का कितना प्रतिशत है बी? पहले जो बात बोली हुई है वो समझ लें। ट्वेंटी परसेंट ऑफ ए, ए का ट्वेंटी परसेंट यानी ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड किसके बराबर है? ये है बी के फिफ्टी परसेंट यानी पचास बटा सौ के। अब देखिए अगर आपको ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन याद है तो आप डायरेक्टली इसको ए का एक बटा पाँच भी लिख सकते हैं, और फिफ्टी परसेंट की डायरेक्ट आपको फ्रैक्शन वैल्यू याद है तो आप इसको बी का एक बटा दो भी लिख सकते हैं। तो ये आप डायरेक्टली भी लिख सकते थे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। तो अब मैं यहाँ से क्या-क्या निकाल सकता हूँ, तो मेरे हाथ में ए अपॉन बी बहुत ईजीली आ जाएगा। बी को इधर ले आते हैं, पाँच को उधर कर दे तो ये कितना हो जाएगा, पाँच बटे दो। ए और बी की वैल्यू मुझे मिल गई है। पूछा क्या है ज़रा समझते हैं। What percent of A is B, A का कितना प्रतिशत है बी। तो अब यहाँ पर समझिएगा, ये थोड़ा सा अगर आपको कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा हो दिमाग में तो आप इसको लिख लीजिए मैथमेटिकल फॉर्म में, ए का एक्स परसेंट होगा बी, ऐसा समझ लीजिए। मैं एकदम बेसिक से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, वैसे तो आंसर आ चुका उसका, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ए का कितना परसेंट है बी, तो मैंने मान लिया एक्स, तो ए का एक्स परसेंट है कौन, बी। ए और बी की वैल्यू आपको पता है, एक्स परसेंट है, अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा, तो ए into x upon hundred equals to B. A और बी की वैल्यू आपको पता है, या पहले ए को इधर ले आइए फिर वैल्यू रख दीजिए, सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक्स की वैल्यू कितनी आएगी B upon A into hundred, और बी अपॉन ए यहाँ से कितना आएगा तो ये हो जाएगा दो बटा पाँच into hundred. Answer will be forty percent. तो option D will be the right answer. बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, बहुत आसान सवाल था, बस थोड़ा सा आखिरी में यहाँ पर लैंग्वेज घुमाने की कोशिश की गई है। कंफ्यूजन लगे थोड़ा सा एक छोटी सी क्वेश्चन लिख लीजिएगा, गलती मत करिएगा इस तरह के बेसिक क्वेश्चंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। If 90% of A equals to 30% of B and B equals to 2x percent of A, then find the value of x. X का मान ज्ञात करें। देखिए जो कहानी लिखी है उसको पहले समझ लेते हैं। ए का नब्बे परसेंट, ए का नब्बे परसेंट यानी नब्बे बटा सौ इक्वल्स टू बी के कितने बराबर है, बी के तीस बटा सौ के बराबर है। बोलिए क्लियर। तो यहाँ से जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कैंसिल हो सकता है, तीन से नौ तीन बार में कट सकता है, तो ये हो जाएगा जीरो से zero cancel, A upon B equals to one upon three. इसको काटने पीटने पर A upon B is one by three आएगा। अब यहाँ पर आपसे x की वैल्यू पूछी है तो ठीक है, b की वैल्यू यहाँ से आपको कितनी दिख रही है three equals to two into x, percentage हटाऊंगा अपॉन में हंड्रेड लगाना पड़ेगा, इंटू ए की वैल्यू कितनी है वन, एक्स की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं यानी, तो इसको यहाँ और इसको यहाँ कर दीजिए, हो जाएगा three hundred upon two equals to x यानी one fifty percent. This will be the answer. Okay, मेरे ख्याल से अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम यहाँ पर वैल्यूज़ को ईजिली निकाल सकते हैं। PERCENTAGE दिखा अपॉन में हंड्रेड लगाइए, या आपको PERCENTAGE लगाना है तो इंटू हंड्रेड करिए, PERCENTAGE हटाना है तो अपॉन हंड्रेड करिए, और PERCENTAGE लगाना है तो इंटू हंड्रेड करिए। तो ये दो छोटे छोटे से बेसिक हैं, कन्वर्जन्स आपको समझ में आ चुके हैं। कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी अब देख लेते हैं। तो देखिए अगला सवाल हमारे सामने बहुत ही अच्छा सवाल है। 15% of A plus B equals to 25% of A minus B, what percent of B is equals to A? B का कितना प्रतिशत ए के बराबर है। अब इसको अगर मैं इक्वेशन में लिखूंगा ना तो ऐसे लिखूंगा, बी का कितना percent, suppose X percent A के बराबर है। देखिए इस तरीके से लिखेंगे ना तो थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर हो जाता है। शुरुआत में एक बार जब प्रैक्टिस हो जाएगी, जब हमें समझ में आने लगता है कि कौन कहाँ पर सेट होगा, तो उसके बाद तो फिर हम इजीली आपको डायरेक्ट आंसर बता सकते हैं, पर फिलहाल के लिए इसको इस तरीके से लिख लें अगर नहीं समझ में आ रहा हो तो। अब यहाँ से हम चलते हैं आंसर की तरफ। देखिए मैं इसको किस तरीके से लिख रहा हूँ, फिफ्टीन परसेंट यानी फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड किसका, ए प्लस बी का, ये कितने के बराबर है? ये है 25 परसेंट, यानी 25 अपॉन हंड्रेड के। किसके 25 अपॉन हंड्रेड के? ए माइनस बी के। बोलिए क्लियर है? यहाँ से क्या क्या कैंसिल हो सकता है? तो देखिए हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो गया, फाइव से थ्री टाइम्स में एंड फाइव से फाइव टाइम्स में, और कैंसिल नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं, इसको इधर ले आए तो ये A plus B upon A minus B हो जाएगा, और ये कितना होगा? तो ये हो जाएगा फाइव बाई थ्री। बोलिए क्लियर? यहाँ तक समझ में आ गया। अब यहाँ से अपन ए और बी की वैल्यू निकाल सकते हैं, कंपोनेंडो डिविडेंडो भी लगा सकते हैं, या आप इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं। ए अपॉन बी की वैल्यू आएगी फोर अपॉन वन। कैसे? क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, ज़्यादा आसान पड़ेगा, या componendo dividendo C N D आपको लगाते बनता है तो वो लगा सकते हैं। तो चलिए A upon B four to one आ गया। अब देखिए सवाल क्या पूछा हुआ था, B equals to X percent of A, यानी बी का कितना प्रतिशत ए के बराबर है, तो बी का एक्स परसेंट अगर ए के बराबर है तो एक्स की वैल्यू मुझे चाहिए। बी कितना है देखिए one into X upon hundred equals to A कितना है फोर, मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ पर, एक्स की वैल्यू कितनी आएगी four hundred percent. Option C will be the right answer. तो मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर हो गया होगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्या है। A is fifty percent larger than C and B is twenty five percent larger than C. तो देखिए यहाँ पर ए बी सी तीन चीज़ें हैं और इसमें ए और बी दोनों को ही सी से कंपैरिजन करके बताया हुआ है। तो इसको मैं ऐसा मान लेता हूँ कि C is the reference number, ये कोई एक नंबर है, इसका 25 परसेंट और इसका 50 परसेंट। पचास परसेंट कौन बड़ा है इससे? ए बड़ा है, और 25 परसेंट कौन बड़ा है इससे? बी बड़ा है। बोलिए क्लियर है? अब देखिए क्योंकि मेरे पास सी का कोई नंबर नहीं है, कोई वैल्यू दी नहीं हुई है, तो मैं यहाँ पर सी की कोई भी वैल्यू एक मान सकता हूँ इमेजिनरी। फॉर एग्जाम्पल मैं मानूँ कि सी को अगर 100 होगा तो बी कितना होगा, तो बी 100 का 25 परसेंट यानी ये हो जाएगा 125 परसेंट या 125। इसी प्रकार 50 परसेंट बड़ा होगा तो ए कितना हो जाएगा, तो 150 हो जाएगा। बोलिए क्लियर। अब यहाँ पर सवाल क्या पूछा गया, then A is what percent larger than B, A B से कितना प्रतिशत बड़ा है, तो ये हमारे सामने सवाल है। तो सबसे पहले ये देखें कि ए और बी में ए कितना बड़ा है, तो आप देख के बता सकते हैं ये 150 है और ये 125 है, तो कितना बड़ा है, 25 बड़ा है, तो ये बड़ा है 25। किससे, किससे, बी से। बी से मतलब रेफरेंस वैल्यू बी होगी, तो बटे में किसको लिखूंगा, 125 को, और इंटू हंड्रेड। इसको कैंसिल आउट करूंगा, ये पांच बार में कैंसिल होगा, तो one by five is twenty percent. Cancel करने के बाद option A will be the right answer. तो कभी-कभी हमारे सामने इस टाइप के क्वेश्चंस भी आते हैं जहां पर दो नंबरों को तीसरे नंबर के रेफरेंस में दिया होता है। नंबर भले ही कुछ भी ना दिया हो, तो हम तीसरे नंबर को कुछ मान लेते हैं, ये सौ होगा, दो सौ होगा, तीन सौ होगा। अच्छा मुझे एक बात बताइए, क्या इतना करना ज़रूरी था या सौ मानना ही ज़रूरी था? मैं इसको थोड़ा सा आपको दूसरे नज़रिए से दिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं इस क्वेश्चन में यहाँ पर सौ का यूज़ नहीं करता, पचास परसेंट का यूज़ भी नहीं करता और पच्चीस का भी यूज़ नहीं करता। मैं इसको थोड़ा सा अलग तरीके से दिखाने की कोशिश करना चाहता हूँ आपको। आपने फ्रैक्शन पढ़ा है, है ना, एक नंबर था सी, इससे फिफ्टी परसेंट बड़ा है ए, फिफ्टी परसेंट का फ्रैक्शन एक बटा दो, इससे फिफ्टी ट्वेंटी फाइव परसेंट बड़ा है कौन, बी, ट्वेंटी फाइव परसेंट का फ्रैक्शन वन बाय फोर। अब देखिए मुझे एक बात बताइए, सी को सौ मानना ज़रूरी था क्या? सौ भी आपने ही माना था या हमने ही माना था, दो सौ भी मान सकते थे, तीन सौ भी मान सकते थे, चार सौ भी मान सकते थे। एक ऐसा नंबर बताइए जिसका एक बटा दो निकालना भी आसान हो और एक बटा चार निकालना भी आसान हो। तो देखिए जो दो और चार नीचे दिए हुए हैं ना, इनका एलसीएम ले लेता हूँ तो ये चार होता है, तो मैं सी को चार मान लेता हूँ। क्यों? चार का एक बटा दो कितना होगा, तो ये दो होगा, तो चार और दो छः हो जाएगा। इसी प्रकार चार का एक बटा चार कितना होगा, चार का एक बटा चार एक होगा, तो चार में एक बढ़ेगा कितना हो जाएगा, पाँच। बोलिए क्लियर। अब यहाँ से मैं आपसे पूछ रहा हूँ ए बी से कितना बड़ा है, तो देखिए कितना बड़ा है, एक। कितने प्रतिशत बड़ा है, तो एक बटे पाँच इंटू हंड्रेड। आप यहाँ से डायरेक्टली एक बटा पाँच को बीस परसेंट भी बोल सकते थे। बोलिए क्लियर है। तो यहीं पर हमारा काम छोटा करने में या हमारी मेहनत कम करने में फ्रैक्शन हमारे बहुत काम आने वाला है। तो फ्रैक्शनल वैल्यूज़ याद कर लीजिएगा, एक बार फिर से बोल रहा हूँ, फ्रैक्शन वैल्यू बहुत बहुत ज़रूरी है, उनको एक बार फिर से सुनिएगा, समझिएगा, याद करिएगा। उनके मल्टीपल्स भी जितने ज़्यादा याद हो पाएँ उतनी अच्छी बात है, ऑल्दो वो चीज़ें प्रैक्टिस से ज़्यादा बेटर आएंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, एक बक्से में सौ नीली गेंदे, पचास लाल गेंदे, पचास काली गेंदे हैं। ठीक है, सौ नीली गेंदे, सौ ब्लू, पचास रेड और पचास ब्लैक। ओके, पच्चीस प्रतिशत नीले गेंदे और पचास प्रतिशत लाल गेंदें निकाली जाती हैं। ट्वेंटी फाइव परसेंट, सौ का ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा? सौ का ट्वेंटी फाइव तो ट्वेंटी फाइव ही होगा, तो इसमें से अगर मैं ट्वेंटी फाइव निकाल लूँगा तो बचेगी कितनी? तो ये कितनी बचेगी? ये बचेगी सेवेंटी फाइव। ब्लू बॉल्स कितनी बची हैं? सेवेंटी फाइव। इसके बाद क्या बोला? फिफ्टी परसेंट लाल गेंदें, रेड थी कितनी? पचास। इसका अगर मैं पचास परसेंट निकाल लूँ तो देखिए पचास परसेंट का पचास पर, पचास का पचास परसेंट कितना होता है? तो ये भी ट्वेंटी फाइव होता है। तो अब बचेगी कितनी? तो वापस ट्वेंटी फाइव ही बचेगी। ये कौन है? रेड। वर्तमान में काली गेंदों का प्रतिशत, देखिए ब्लैक एक भी नहीं निकाली गई, यानी ये अभी भी फिफ्टी होगी ब्लैक। तो अब मुझे PERCENTAGE निकालना है ब्लैक का और टोटल कितनी है, तो टोटल सबको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा वन फिफ्टी। बोलिए क्लियर है? तो अब हमें फिफ्टी का PERCENTAGE निकालना है वन फिफ्टी पर, यानी फिफ्टी अपॉन वन फिफ्टी इंटू हंड्रेड, ये one by three, one by three का PERCENTAGE आपको याद हो thirty three one by three या थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री या हंड्रेड अपॉन थ्री, तो इस तरीके से आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तो आपको कई बार ये भी देखना पड़ता है कि आंसर तो आपका आ गया थर्टी थ्री वन बाई थ्री, पर ये thirty three one by three दिया है या thirty three point three three दिया है, ये भी थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देख लेते हैं हमारे टाइप नंबर वन का लास्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए, दो संख्याएं क्रमशः साढ़े बारह परसेंट और पच्चीस परसेंट अधिक है तीसरी संख्या से, पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है। देखिए यहाँ पर वही पुरानी वाली कंडीशन है, एक नंबर है, इससे कोई एक नंबर साढ़े बारह परसेंट बड़ा है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, फ्रैक्शन याद है आपको वन बाई एट। दूसरा एक नंबर है जो इससे पच्चीस परसेंट बड़ा है, पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन इज वन बाई फोर। बोलिए क्लियर है। तो अब मुझे एक ऐसा नंबर बताइए जो वन बाई एट और वन बाई फोर दोनों से ईजिली कैंसिल हो जाए। तो एट और फोर का एलसीएम ले लीजिए, कितना आएगा, एट ही आएगा। तो एट का वन बाई एट इज वन, तो एट पे वन ऐड हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। इसी प्रकार एट का वन बाई फोर इज टू, तो एट में टू ऐड हो जाएगा तो ये टेन हो जाएगा। अब यहाँ से आपको सवाल क्या पूछा हुआ है, आपसे पूछा है पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है। देखिए ये है फर्स्ट नंबर, ये है सेकंड नंबर, पहला नंबर दूसरे नंबर का कितना परसेंट है, तो देखिए nine upon ten into hundred, zero से zero cancel, answer will be ninety percent. मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए आज के सेशन में इतना ही, ये हमारा टाइप नंबर वन था और कुछ बेसिक। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। थैंक यू एंड जय हिंद।